तो दोस्तों आज मैं आपको बैदनाद की ऐसी गुफा में लेकर जा रहा हूं जो रस्यों से भरी हुई है यह गुफा जोत्वर के रेलवेशन से करीब 20 किलमेटर दूर रिस्तिते हैं यह गुफा बहुत ही पुरानी मानी जाती है इसका निर्मान कब हुआ कैसे हुआ आज तक कोई पता नहीं लगाए पाया है इसका रस्यों से जाने के लिए देश विदेश के विग्या ने इस गुफा का रस्यों से कोई नहीं सुल जा पाया है कहा जाता है कि रावन की बारात भी इसी मारक से आई थी और यह भी कहा जाता है कि देवी देवताओं के दोवारा इस गुफा का निर्मान करवाया गया तो आगे इस वीडियो को एंड तक जुरूर देखेगा गुफा के बारे मैं ऐसी क्रोमांचित बाते बताऊंगा जो आज तक किसी ने नहीं बताई है तो बिना इसकीप किए वीडियो को एंड तक जुरूर देखेगा आज काई वीडियो बड़ा इंट्रेस्टिंग बने वाला क्योंकि आज बहुत दिनों के बाद में एक नए व्लोग बनने जा रहा है तो यह माताजी का मंदिर देजिर माताजी का मंदिर है यह बहुत सांदर गुफा है चलिए आपको गुफा के बारे में पुरी जानकरी में देता है तो दोस्तों यहां पर एक सांदाश्रा मंदिर भी बना हुआ है जो बहुत ही सांदर आकरसित महल बनाता है यहां का प्रक्तिक रूप से नजरा देखने को मिलता है और यहां हर साल मेला भरा जाता है जो भोगी साली प्रक्मा के रूप में यहां मेला भरा जाता है और नवरात्रा के दिनों पर यहां पुझा अर्चना की जाती है और इस मंदिर में बंदरों की संक्या बहुती अधिक देखने को मिलती है यहाँ पर जोत्पुर्वासी बंदरों के लिए खाना भोजन लेके आते हैं और बंदरों को खिलाने पहुंच जाते हैं अबना भोजन लेके आते हैं झाल झाल तो यह मताजी का मंदिर की यह सबसे बड़ा मंदिर है यह है गुवा का वो पस्ट गेट चांस से एंटर गुवा जाता है और गुवा के दो गेट है जो वीडियो के पीच में हमें देखने को मिलेगा गुवा में अंजान आदमी नहीं आसकता है तो अमारे साथ में हैं हमारे मित्र रविंदर भाई जो शीगाओं के रहने वाले हैं और गुवा के 500 मिटर के एरिये को हर रास्ते को जानते हैं तो गुवा के अंदर चलते ही हमें बगवान गनेजी की मूर्दी मिलते हैं गुवा के अंदर पर्विस करते ही हमें हर परकार के रास्ते नजर आए कौन सा रास्ता कहा जाता है आज तक कोई पता नहीं लगा पाया है गुफा के अंदर हर परकार के जानवर भी मिल सकते हैं जैसे हमें चमगादर देखने को मिली है वीडियो के वीच में आपको ऐसी भायानक चमगादर का समूध देखने को मिलेगा जो बहुती भायानक है हमारे मित्र रविंदर भाई बताते हैं कि गुफा के 500 मिटर के एरियो में हमें तीन मंदिर भी देखने को मिलेंगे सबसे पहले गजाने जी का और दूसरा भगवान सिव और तीसरा माता जी का मंदिर गुफा में किसी परकार की रौसनी देखने को नहीं मिलती हमें टॉर्च या मुबाईल की लाइट लगा के ही गुफा का रास्ता पता करना है गुफा में हर गेट बहुती भायनक लगता है जैसे अंदेरों से घिरावा रास्ता और इसी रास्ते से कहा जाता है कि रावन अपनी बारात लेके भी आये थे जो मंडूत्री से विवा करने के लिए मंडूर पहुंचे थे और ये भी कहा जाता है कि ये गुफा देवी देवतों के दोरा बनाए गई हमारा मानना है कि जब राजा माराजा युद के समय छुपके निकलने की जगह इसी गुफा का इस्तमाल करते थे और ये भी कहा जाता है कि ये गुफा पाताल लोग तक जाती है अगर कोई वेक्ती इस गुफा के अंदर चला जाता है तो वो लोट कर वापस नहीं आ सकता है क्योंकि गुफा में किसी परकार की रौसनी आपको देखने को नहीं मिलेगी हमें रास्तों का अभी फिलाल मालूम नहीं चला है कौन सा रास्ता कहा जाता है क्योंकि हम खुद रास्तों का अनमान नहीं लगा पा रहे हैं तो हमारे मित्र हमें ले आये हैं भगवान सिव के मंदिर तो हम भगवान सिव के मंदिर के दर्शन करने के बाद हम गुफा का दूसरा रास्ता भी चलने को तयार हो गए हैं तो गुफा का दूसरा रास्ता भी हमने ढून लिया है तो गुफा के अंदर जाते ही हमें चटाने बहुत ही कमजोर तेकने को मिलती है क्यूंकि ये चटाने बहुत सालों से पुरानी हो चुकी है इन चटानों का अभी भरोसा कोई नहीं करशकता कौन सा रास्ता कब बंद हो जाए किसी को मालूम नहीं इदर भाई हमें ले जा रहे हैं माता जी के गुफा की तरफ और वहां पर एक मंदिर बनाया है माता जी का छोटा सा तो वहां पर चलते हैं तो गुफा में तीसरे मंदिर की तरफ हम पहुंच चुके हैं जहां पर एक छोटी सी खंटी भी लगी भी है जिसकी आवाज पूरी गुफा में बजती है यह मंदिर का सबसे बड़ा हॉल है यहां पुजा अरचना के लिए पंडी जी पहुंच जाते हैं और यहां गर्मी के समय गर्मी बहुत जादा लगती है जिसलिए पंखा भी लगाए गया है यहां लाइट की वेवस्ता सिर्फ 500 मिटर के एरिये में ही की गई है माताची के दर्शन के बाद हम गुफा के अगले चरण में पहुंच जाते हैं तो हमारे मित्र रविंदर भाई बताते हैं कि यहां पानी बहुत ज़्यादा संक्या में आता है पानी कहां से आता है किसी को मालूम नहीं यहां पानी की जरी आप देख सकते हो और बता रहे हैं कि यह मंदीर डूब जाता है पानी से आगे हमें पानी का छोटा सा तलाब भी देखने को मिलेगा जो रविंदर भाई बता रहे हैं कि ये आगे गुफा में हलका सा पानी देखने को मिलाए आगे हम अंदर नहीं जा सकते हैं क्योंकि पानी कहां सक कहां तक होता है और कहां नहीं किसी को मालूम नहीं तो हम ज्यादा रिक्स ना लेके वापस दूसरे रास्ते पे चलने को तयार है दूसरे रास्ते से जाने के लिए बहुती कठिन भरा महल था क्योंकि ये रास्ता बहुती छोटा था यहां से जुक के जाना पड़ा आगे कुछ और ही मोड आ गया है क्योंकि आगे रास्ता बनता हमें दूसरा रास्ता अपनाना पड़ा जहां पर चमगादरों का मोहल था जैसे जुन्ड हो और वो सबसे बड़े बड़े चमगादर थे जहां पर आगे जाना खत्रों से भरा हुआ था आगे जाने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था क्योंकि चमगादरों के डर से हम आगे नहीं जा पा रहे थे चमगादर इतने भैंकर थे जो डराओने नजर आए ये चमगादर किसी पे हमला कर ले तो वो इनसान बच नहीं सकता आगे चलने पर हमें गुफा का दूसरा गेट नजर आया जो मंदिर के पास दो गेट बने हुए हैं दूसरे गेट के शीडियों के पास हमें एक सुरंग देखने को मिली जहां मारे मित्र ने बताया कि यह गुफा जोगी तरत की गुफा से मिलती है जो भी फिलाल बंद कर दी गई है क्योंकि यहां से जाना जोकिम भरा रास्ता है गुफा में आगे चलने पर हमें फर्स्ट गेट की तरफ पहुँचना था जहां पर हमें एक रौसनी देखने को मिली आगे चलने पर हमें वह रोसनी 1st गेट की तरफ ले जा रहे थी और भगवान गनेजी का मंदिर भी पहुंच चुका था तो हम पॉँच चुके हैं फर्स्ट गेट की तरफ दोस्तों आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा मैं असा करता हूं कि यह वीडियो बहुत ही सांदर लगा होगा क्योंकि यह माताजी का मंदिर बहुत ही पुराना मंदिर तो वीडियो अगर पसना आयो है तो लाइक झाल झाल